हेलो, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब प्लेटफॉर्म RAJASTHAN CLASSES पर। आइए दोस्तों, आज अपन इंडिया जीके पढ़ने वाले हैं और इंडिया जीके में भी अपन क्या पढ़ेंगे, प्राचीन भारत का वो इतिहास पढ़ने वाले, जो दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण हो। और ये प्रश्नों की दोस्तों जो सीरीज है ना आज की, ये जो अपने आज से पहले दोस्तों लगभग लास्ट वीक में जो अपन ने पढ़ा ना, जैन धर्म पढ़ा, बौद्ध धर्म पढ़ा, जैसे महाजनपद वगैरह है, ठीक है, तो दोस्तों उस प्रकार के क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता वगैरह, तो दोस्तों उससे संबंधित जो क्वेश्चन है यहाँ पर आज लेकर आया हूँ आपके लिए। उम्मीद है कि आपको ये क्लास बड़ी अच्छी लगेगी। दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, जल्दी से जवाब दे दीजिएगा बिना टाइम वेस्ट किए, जल्दी जल्दी पढ़ने वाले, ठीक है, और एडवांस्ड भी पढ़ने वाले दोस्तों। देखिए वल्लभी काल किस काल को कहा जाता है? गुप्त काल है ऑप्शन, ऑप्शन कुषाण काल है, ऑप्शन मौर्य काल भी, और ऑप्शन इनमें से कोई नहीं है। तो दोस्तों जो वल्लभी काल है गुप्त काल को कहा जाता है। गुप्त काल की दोस्तों बात की जाए, श्री, श्री गुप्त ने, श्री गुप्त को संस्थापक माना जाता है इसके। हालाँकि वास्तविक संस्थापक की बात करें तो दोस्तों चंद्रगुप्त है, पर यहाँ पे सबसे पहले श्री गुप्त संस्थापक होते हैं और उन्होंने दोस्तों श्री की उपाधि धारण की थी और महाराज की उपाधि भी धारण की थी, ध्यान रखना, ठीक है। ए ऑप्शन सभी का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, भारत की रुई अन्य रुइयों से अधिक सफेद है, यह विचार जो था ना, ये किसका विचार था? भारत की रुई अन्य रुइयों से अधिक सफेद है, ये विचार जो था ये किसका था? अलेक्जेंडर नहीं था, हे, हेरोडोटस भी नहीं था, इनमें से भी कोई नहीं, मतलब कि राइट आंसर होगा बी ऑप्शन। मेगस्थनीज ने कहा था कि भैया राजस्थान भारत की जो रुई है वो अन्य रुइयों से अधिक सफ़ेद है। और दोस्तों मेगस्थनीज ने क्या लिखा था आपको पता हो तो इंडिका लिखा था। क्या लिखा था? इंडिका। और दोस्तों ये कब आया था भारत में? भारत में ये चंद्रगुप्त मौर्य के समय में आया था दोस्तों। और ये किसका, सेल्यूकस का जो है प्यारे मित्रों, सेल्यूकस का क्या था, सेल्यूकस का राजदूत था, वहाँ से आया था, ठीक है। और अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, गुप्त राजाओं ने कौन से सिक्के चलाए थे दोस्तों, चलवाए थे? गुप्त राजाओं ने कौन से सिक्के चलवाए थे? दीनार, ड्रम, सुवर्ण या ए और से दोनों। तो दोस्तों ड्रम नहीं होगा, बाकी ए और से दोनों हो जाएगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? नहीं, कौन सा हो जाएगा जल्दी बताना, है ना, बिल्कुल। तो दोस्तों बिल्कुल देखिए दिनार और सुवर्ण ये दोनों सिक्के चलवाए थे दोस्तों गुप्त राजाओं ने, ध्यान रखना। अ वर्ष ड्रम नहीं चलाए थे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, जो दोस्तों दीनार जो था ना वो आ, रोमन साम्राज्य की नकल से चलाया था, ठीक है। और सुवर्ण जो था ये इसमें दोनों चांदी और सोना दोनों मतलब मिक्स था और शुद्ध भारतीय सिक्का था ये। चलिए अगला क्वेश्चन है, अंतिम मौर्य सम्राट कौन था ये बता दीजिएगा। राइट आंसर, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। अंतिम मौर्य सम्राट जो था वो कौन था? तो दोस्तों अशोक नहीं होगा, बृहद्रथ हो जाएगा, बृहद्रथ हो जाएगा, बी ऑप्शन लॉक हो जाएगा आप सभी का, ठीक है। क्या हो जाएगा? बृहद्रथ। और दोस्तों बृहद्रथ को किसने जो कि हराया था?
है ना, किसने हराया था उसको? तो दोस्तों पुष्यमित्र, पुष्यमित्र शुंग ने हराया था, पुष्यमित्र शुंग ने हराया था और उसके बाद शुंग वंश की स्थापना की थी और बृहद्रथ को मारकर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है अधि अधिधम अभिधम में कथावस्तु कथावत्थु के बारे में किसने लिखा? दोस्तों देखिए अभिधम में कथावत्थु के बारे में किसने लिखा? अश्वघोष, महाकश्यप, मोगलीपुत्र तिस्स या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों महाकश्यप कौन थे पता है आपको? महाकश्यप तो सबसे पहले संगीति के, बौद्ध धर्म की पहली संगीति के क्या थे, ये अध्यक्ष थे। तो दोस्तों राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा सी ऑप्शन, मोगलीपुत्र तिस्स हो जाएगा। अधि अभिधम में कथावत्तु के बारे में इन्होंने ही कहा था, सी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। मोगलीपुत्र तिस्स जो थे ना दोस्तों, ये बौद्ध धर्म के भिक्षु भी थे और विद्वान भी थे, ठीक है। और अशोक जो सम्राट था ना, मौर्य सम्राट अशोक, उसका आध्यात्मिक गुरु थे ये, उनके आध्यात्मिक गुरु थे दोस्तों। और दोस्तों ये है ना, अशोक के भी आध्यात्मिक गुरु थे, अशोक के और अशोक के पुत्र महेंद्र के भी आध्यात्मिक गुरु थे, ठीक है, ध्यान रखना। और आपको पता होगा महेंद्र और संघमित्रा को कहाँ पर भेजा था अशोक ने? श्रीलंका भेजा था प्रचार के लिए बौद्ध धर्म के। ओके सर, अगला क्वेश्चन नंबर छः है, किस यज्ञ में वैदिक काल में सुरा का प्रयोग किया गया जाता है? दोस्तों जल्दी से उत्तर दीजिए, किस यज्ञ में वैदिक काल में सुरा का प्रयोग किया जाता था? तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा सौत्रामणि हो जाएगा। दोस्तों क्या हो जाएगा? सौत्रामणि, मतलब कि ए ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। सोमपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? देखिए दोस्तों सोमपुरी या फिर सोमपुर, सोमपुर भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। सोमपुर, सोमपुर विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो रामपाल। दोस्तों एक सोनपुर अलग है, ठीक है, सोनपुर अलग है और ये सोमपुर है, ठीक है। सोमपुर कहाँ पर है दोस्तों? ये बांग्लादेश में। कहाँ पर है? बोले सर आ, बांग्लादेश में सोमपुर या फिर सोमपुरी, जो कि धर्मपाल ने इसकी स्थापना करवाई थी। और सोमपुर पुर जो है दोस्तों ये बिहार में है, ठीक है। तो ध्यान रखना, अच्छा सा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, रामपाल ने किस विश्वविद्यालय की स्थापना की थी, ये बता दीजिएगा। रामपाल ने किस विश्वविद्यालय की स्थापना की? सोमपुरी। दोस्तों सोमपुरी अपने बांग्लादेश के लिए पढ़ लिया है और ये धर्मपाल ने की थी दोस्तों, जो कि बौद्ध धर्म से संबंधित है, ठीक है। और धर्मपाल कौन थे? पाल वंश के राजा थे। वल्लभी की बात की जाए, रामपाल ने किस विश्वविद्यालय की स्थापना की दोस्तों? वल्लभी की बात करें तो आगे क्वेश्चन आ जाएगा। और जगदल की स्थापना की थी रामपाल ने दोस्तों, रामपाल ने, ठीक है। ये कहाँ पर बोले सर? ये भी बांग्लादेश में, वेरी गुड। तो बांग्लादेश में कितने विश्वविद्यालय? दो है, सोमपुरी और जगदल, दोनों बांग्लादेश में ही स्थित है, ध्यान रखना प्यारे मित्रों। अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध की माता जो थी महामाया किस वंश से संबंधित थी? गौतम बुद्ध की जो माता थी महामाया दोस्तों, वो किस वंश से संबंधित थी? तो दोस्तों सही उत्तर आप सभी का हो जाएगा लिच्छवी नहीं होगा, कौलिय हो जाएगा। दोस्तों लिच्छवी जो है ना ये गुप्तों से संबंधित है वैसे, लेकिन यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, कौलिय, ठीक है। दोस्तों ये कौलिय वंश से थी माता, और पिता जो थे वो शाक्य वंश से थे। पिता का नाम था शुद्धोधन, माता का नाम था महामाया, ठीक है। लेकिन दोस्तों इनकी जो आ, वैसे अगर हम बात करें, इनकी मौसी ने इनको बाद में जो है पाला पोसा था, उनका नाम था गौतमी पुत्र, गौतमी गौतमी आ, माता है ना, गौतमी महामाया, ध्यान रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है प्रजापति गौतमी है ना, उनका नाम था प्रजापति गौतमी और इनका नाम था माता महामाया। दोस्तों ये तो थी इनकी, इनको जन्म देने वाली माँ, लेकिन पालने वाली माँ इनकी मौसी थी गौतमी प्रजापति, प्रजापति गौतमी थी, ध्यान रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, वल्लभी विश्वविद्यालय का विकास किसने कराया था और ये है कहाँ पर? दोस्तों अगर ऐसा प्रश्न बन जाए कि है कहाँ पर, तो भैया बिहार में है, कोई गलत नहीं करेंगे। ये कहाँ पर है? बोले सर सॉरी सॉरी बिहार कहाँ है, ये तो भावनगर नहीं है क्या? भावनगर होगा दोस्तों। देखिए भावनगर, भावनगर कहाँ पे पड़ता है पता है आपको? गुजरात में पड़ता है। वल्लभी जो विश्वविद्यालय है ये भावनगर गुजरात में, और इसके विकास की बात करें तो भट्टारक ने इसका विकास करवाया था। और दोस्तों जैन धर्म में मठों के स्वामी भट्टारक भी कहलाते थे, तो ये चीज़ भी ध्यान रखेंगे, दोनों चीज़ें ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है विक्रमशिला विश्वविद्यालय का विकास जो है किसने कराया था? अब ये विक्रमशिला विश्वविद्यालय की बात करें ना तो आपका बिहार पक्का ही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? और विकास की बात की जाए तो राइट आंसर हो जाएगा धर्मपाल, ये भी धर्मपाल ही होगा। प्यारे मित्रों ये ऑप्शन को लॉक करेंगे सभी भाई बहन मिलकर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, नालंदा विश्वविद्यालय का विकास किसके काल में होता है? नालंदा जो विश्वविद्यालय इसका विकास किसके काल में होता है दोस्तों? तो राइट आंसर ये जो है ना गुप्त साम्राज्य के बारे में पूछा प्रश्न है, नालंदा विश्वविद्यालय जो है ये दोस्तों कुमार गुप्त के काल में होता है, सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। और ये दोस्तों गुप्त काल अपन दो चार दिन में पढ़ने ही वाले हैं, तो ज़रूर जुड़े रहिएगा, है ना। और दो चार क्या कल या फिर परसों की क्लास में आ जाएगा गुप्त काल। देखिए दोस्तों निम्नलिखित में से ऋग्वेद की शाखा कौन सी है? इनमें से ऋग्वेद की जो शाखा है ना वो कौन सी है? तो सबको पता है ऋग्वेद दोस्तों विश्व की सबसे पहली पुस्तक है। इसकी दो शाखाएं होती है, एक तो होती है शाकल शाखा, ठीक है, और एक होती है दोस्तों वाष्कल, वाष्कल शाखा, ठीक है। तो दो शाखाएं हैं, तो राइट आंसर ए यहाँ पे डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, व्रत कथा की रचना जो है किसने की थी? व्रत कथा की रचना जो है किसने की थी? गुणाढ्य ने, सर्ववर्मन, पाणिनि या राधागुप्त। दोस्तों पाणिनि तो अष्टाध्यायी हो जाएगा, ये तो आप करेंगे नहीं। तो दोस्तों आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा गुणाढ्य। और गुणाढ्य जो था ना एक राज कवि हुआ था, किसका पता है आपको दोस्तों? राजा हाल का, राजा हाल का राज कवि हुआ था। और नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह, अशोक के अपने शिलालेख में किस क्षेत्र को कर मुक्त बनाने और मात्र एक बटे आठ कर लगाने की जानकारी दी गई है? और प्यारे मित्रों राइट आंसर आप सभी को बताना है, जल्दी से उत्तर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। जी लुम्बिनी ऑप्शन है, कुशीनगर भी है, जूनागढ़ भी है, भाबरू भी है, लेकिन सही उत्तर होगा लुम्बिनी ऑप्शन, ठीक है। इन्होंने अपने सिंहासन के बीसवें वर्ष पर जो है, वर्षगांठ पर है जो ये किया था, ठीक है। अशोक ने लुम्बिनी को पूर्ण रूप से कर मुक्त कर दिया था और केवल एक बटे आठवां हिस्सा जो है करयोग्य के रूप में घोषित किया गया था। और दोस्तों आगे बढ़ते हैं, और यही वर्णन जो है ना, यही वर्णन जो है दोस्तों और भी मिलता है हमें। एक तो रुम्मिनदेई में मिलता है, रुम्मिनदेई में, ठीक है। और रुम्मिनदेई में दोस्तों और क्या मिलता है, चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त मौर्य का भी वर्णन उसमें मिलता है। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मैगस्थनीज द्वारा भारत के बारे में कहे गए कथनों में कौन सा सत्य नहीं है? मैगस्थनीज द्वारा भारत के बारे में कहे गए कथनों में से सत्य नहीं है, मतलब कि असत्य कौन सा है? भारत में प्रचुर सोना, चांदी, तांबा और लोहा है, बिल्कुल ये तो सत्य है, ये तो उन्होंने कहा ही था बिल्कुल। भारत में सुव्यवस्थित जाति व्यवस्था, ये भी उन्होंने कहा था। डायनोसियस ने भारत पर आक्रमण किया, ये भी उन्होंने कहा था। उन्होंने ये भी कहा था कि भारतीय जो है आ, मतलब कि लिखने की लिपि नहीं जानते, लिखने की कला नहीं जानते, ये भी उन्होंने कहा था। तो दोस्तों ये नहीं कहा था, सी ऑप्शन भारत में अक्सर अकाल पड़ता है, ये नहीं कहा था, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस भारतीय राजा ने धर्म महामात नियुक्त किए थे? धर्म महामात नियुक्त किए थे वो कौन से राजा थे साहब? अशोक था, समुद्रगुप्त था, चंद्रगुप्त थे या फिर चंद्रगुप्त मौर्य था? तो प्यारे मित्रों आप सबको पता है कि सर ए ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि अपने आस बहुत अच्छे तरीके से पढ़े। कौन से राजा ने? अशोक ने जो है ये धर्म महामात नियुक्त किए थे दोस्तों। अगर हम बात करें अपने अपने धर्म या धर्म के प्रचार के लिए ये महामात नियुक्त किए थे और फिर प्रचार के लिए इधर उधर भेजे थे। और दोस्तों ये हमें मिलता है अशोक के शिलालेख में, ये जानकारी मिलती है, ध्यान रखियो। अगला क्वेश्चन नंबर अठारह, जैन धर्म के बाईसवें तीर्थकर जो थे ना वो कौन थे? दोस्तों चौबीसवें तीर्थकर कौन थे? बोले सर चौबीसवें तीर्थकर तो सर वो थे महावीर स्वामी। अच्छा तेईसवें तेईसवें सर पार्श्वनाथ थे। अच्छा जैन धर्म के बाईसवें तीर्थकर कौन थे प्यारे मित्रों ये बता दीजिएगा। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। ऋषभ ऋषभ देव तो पहले थे दोस्तों, पार्श्वनाथ तेईसवें थे, ठीक है, और ये महावीर जी ये चौबीसवें थे। तो फिर बाईसवें कौन हो जाएंगे? अरिष्ट नेमी हो जाएंगे साहब। अच्छा क्वेश्चन है, बाकी आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, बाकी आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे बी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अशोक के ब्राह्मी शिलालेख को सर्वप्रथम जो है किसने पढ़ा? अशोक के ब्राह्मी शिलालेख को सर्वप्रथम जो है किसने पढ़ा? James Prinsep, Max Muller, Cunningham या इनमें से नहीं। अशोक के ब्राह्मी शिलालेख को सर्वप्रथम जो किसने पढ़ा था दोस्तों, ये आपसे प्रश्न किया जा रहा है। तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा जेम्स प्रिंसेप हो जाएगा। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, सभी का सही उत्तर भी हो जाएगा, ठीक है, ओके सर। अगला क्वेश्चन आता है, बौद्ध धर्म का कौन सा अंग मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करता? बौद्ध धर्म का कौन सा जो अंग है मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करता? हीनयान, महायान, वज्रयान इनमें से कोई नहीं। जल्दी से उत्तर दीजिएगा। बोले सर हीनयान हो जाएगा, हाँ जी ए ऑप्शन यहाँ पर भी सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों हम बात करें यहीं पे, महायान जो है बुद्ध को भगवान मानते थे, हालांकि हीनयान जो है बुद्ध को एक महापुरुष ही मानते हैं, ठीक है। और हीनयान बौद्ध धर्म की शिक्षाओं पर विश्वास करता है, ठीक है, और हीनयान मूर्ति पूजा पर विश्वास नहीं करता है, ठीक है, और ये दोस्तों न कि ये भी विश्वास करता कि भी बुद्ध भगवान थे, ऐसा भी विश्वास नहीं करते ये, ठीक है, ये विश्वास केवल केवल महायान करते हैं सारा कुछ, ठीक है। चलेगा अगला क्वेश्चन जो है, कौन सा पिटक नैतिक आशा आचार संहिता के बारे में बताता है? जल्दी से उत्तर दीजिएगा, क्या हो जाएगा राइट आंसर। कौन सा पिटक नैतिक आचार संहिता के बारे में बताता है? अभिधम्म पिटक, विनय पिटक, सुत्त पिटक। दोस्तों देखिए ध्यान दे देना, थोड़ा सा क्वेश्चन बड़ा अच्छा है, मैंने आपको एक एक करके सारा बताया था कि नियम जो है, आचार संहिता और धर्म के नियम के बारे में अगर पूछा जाए तो हमेशा ध्यान रखना राइट आंसर विनय हो जाएगा। विनय, विनय और नियम ऐसे ध्यान रख सकते हैं आप, नियम या नैतिक आस, आचार संहिता दोस्तों ऐसे ध्यान रखेंगे, बी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा आपका, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन है नंबर 22, बौद्ध धर्म की शिक्षाओं के बारे में कौन सा ग्रंथ बताता है? बौद्ध धर्म की शिक्षाओं के बारे में, शिक्षाओं के बारे में जैसे कि धर्म की शिक्षा, धर्म की शिक्षा के बारे में कौन बताता है दोस्तों? अभिधम्म तो अपने पढ़ा नहीं अभी तक, ये तो अपने पढ़ लिया विनय पिटक है ना, तो राइट आंसर जो आप सभी का हो जाएगा बोले सर सूत पिटक हो जाएगा, सी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, सी ऑप्शन। और दोस्तों अभिधम्म की बात करें, इसमें दार्शनिक सिद्धांत, इसमें दार्शनिक सिद्धांत की बात होती है, ध्यान रखना, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे अभिधम्म पिटक दार्शनिक सिद्धांत है, सूत्र पिटक में क्या होता है, धर्म के, धर्म का जो है, धर्म की शिक्षा का प्रचार वगैरह है। और विनय पिटक में क्या है, बोले सर विनय पिटक में नैतिक है, नियम वगैरह है धर्म के। अच्छा अगला क्वेश्चन, किसके काल में चतुर्थ बौद्ध संगीति होती है? जो भी प्यारे भाई बहन पहली बार है RAJASTHAN CLASSES पर, तो सब्सक्राइब के बटन पर जरूर क्लिक करें, सब्सक्राइब कीजिए RAJASTHAN CLASSES को। आपको डेली सुबह 9 बजे और रात को 9 बजे क्लासेस मिलती है। दोस्तों किसके काल में चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई थी? अशोक, कालाशोक, अजातशत्रु या कनिष्क? तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा कनिष्क के काल में। बोले सर कहाँ पर हुए थे? कुंडन, कुंडन का वन ग्राम, ग्राम में हुई थी प्यारे मित्रों। ये कहाँ पर है सर? ये कश्मीर में है प्यारे दोस्तों। अच्छा दोस्तों अगर पूछा जाए भी कि, कि भाई कब हुई थी तो दोस्तों ये 72 ईस्वी है ना, चतुर्थ बौद्ध संगीति जो कि ये हुई थी। और दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए ना इससे संबंधित, इसका जो अध्यक्ष रहा था वो वसुमित्र रहा था, इसका उपाध्यक्ष जो रहा था वो अश्वघोष रहा था, ठीक है। अगला सा क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? प्यारे मित्रों ये आपको बताना है, जल्दी से बता दीजिएगा राइट आंसर क्या हो जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? रामायण, महाभारत, वेद या रामचरितमानस? दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य पूछा है तो महाभारत ही हो जाएगा। और महाभारत किसने लिखा था प्यारे मित्रों? ये विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य माना जाता है और ये लिखा था वेद व्यास ने। किसने लिखा था? वेद व्यास ने। और दोस्तों रामायण किसने लिखी थी? वाल्मीकि ने लिखी थी, ठीक है। तो ध्यान रखना दोस्तों वेद कितने प्रकार के होते हैं? 4 प्रकार के होते हैं, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, अष्टांग संग्रह की रचना जो है किसने की थी? अष्टांग अष्टांग संग्रह की रचना जो है ये किसने की थी? बाणभट्ट, वाग्भट, हर्ष या फिर पाणिनि। दोस्तों आप सब जानते हैं कि राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा, तो जल्दी से उत्तर दो ना, फिर जानते हो तो, है ना। तो बिल्कुल बाणभट्ट नहीं बल्कि वाग्भट हो जाएगा प्यारे मित्रों, बी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। क्या अष्टांग संग्रह आयुर्वेद से संबंधित है दोस्तों, राइट आंसर आप सभी का बी ऑप्शन हो जाएगा। ओके सर, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, कोरोमंडल शब्द को निम्नलिखित में से किस राज्य के राज्य से लिया गया है? कोरोमंडल शब्द को निम्नलिखित में से किस राज्य के किस राज्य के राज्य से लिया गया? हाँ चलिए एक ही बात है। तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा दोस्तों चोल, बी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिएगा, ऋग्वेद का एक मंडल किसके लिए समर्पित है? जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या होगा। ऋग्वेद का एक मंडल किसके लिए समर्पित है? अग्नि, वरुण, इंद्र या फिर सोम? कौन से भगवान के लिए समर्पित है? बोले सर सोम के लिए। तो दोस्तों राइट आंसर क्या होगा? डी ऑप्शन हो जाएगा। ऋग्वेद का एक मंडल किसके लिए समर्पित है? सोम के लिए। इसमें वैसे बात की जाए इसमें कुल कितने मंडल है? बोले सर दस मंडल है, ध्यान रखना, ठीक है। कितने? दस मंडल है। अगला क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, विक्रमशिला विश्वविद्यालय किस गाँव में है? फिलहाल जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय है ना प्यारे मित्रों, कौन से गांव में है? अंतिछक में है या बसार में, चंदीमानू में या फिर इनमें से कोई नहीं? दोस्तों धर्मपाल ने इसका पुनर्निर्माण करवाया था वैसे, ठीक है। और बात करें अंतिशक में है दोस्तों, ये कहाँ पर है? बोले सर बिहार में है। ध्यान रखियो साहब, क्वेश्चन बड़ा अच्छा था। और अपन आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। और अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जो खिलजी था ना, बख्तियार खिलजी, वो इसी विश्वविद्यालय से संबंधित था, उसने नष्ट करा था इसको काफ़ी कुछ, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर उनतीस है, देखिए ज़रा ध्यान देना, महायान बौद्ध धर्म ग्रंथों में भविष्य बौद्ध किसे कहा गया है? क्रकुचंद को, अमिताभ को, मैत्रेय को या कनक मुनि को? महायान जो है ना, ये एक संप्रदाय अलग से है बौद्ध धर्म का, इसमें भविष्य बौद्ध जो है दोस्तों किसे कहा गया पता है आपको? मैत्रेय को कहा गया। सी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। ओके सर, ध्यान रखेंगे, हाँ रखना पड़ेगा साहब। अगला क्वेश्चन आपको दे रहा हूँ और अगला क्वेश्चन दोस्तों ये है, कौन सा मिलान सही नहीं है ये बता दीजिएगा। कौन सा मिलान जो है सही नहीं है, मतलब कि असत्य कौन सा है ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है ना। तो दोस्तों राइट आंसर नागनाथ हर्षे होगा या फिर मुद्रा राक्षस राक्षस विशाखादत्त होगा, ये तो सही है। और मृष्ठकटिकम शूद्रक ये भी सही है, रत्नावली राजशेखर ये भी सही है दोस्तों, ये सही है, ये भी सही है, ये भी सही, ये गलत है, ठीक है। रत्नावली जो है ना दोस्तों, ये रत्नावली किसके द्वारा लिखी गई? ये उदयन के द्वारा लिखी गई। दोस्तों उदयन जो शासक था ये बौद्ध धर्म का क्या था? बौद्ध धर्म का अनुयायी था, ध्यान रखना साहब। अगला क्वेश्चन दे रहा हूँ आपकी स्क्रीन पे, परम सौगात की उपाधि किसने धारण की थी? परम सौगात की उपाधि जो है वो किसने धारण की थी, ये आपको बताना है, जल्दी बता दीजिएगा राइट आंसर।
परम सौगात की उपाधि किसने धारण की थी? तो दोस्तों राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा। बोले सर परम सौगात की है ना, तो सर ए ऑप्शन होगा। ए होगा क्या, एक बार वापस से देख लेना प्यारे मित्रों, ए ऑप्शन को लॉक कर देंगे यहाँ पर अपन, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। परम सौगात की उपाधि राज्यवर्धन ने की थी। और आगे बढ़ते हैं, यह वर्धन वंश का राजा था वैसे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, ग्रीक रोमन साहित्य में चंद्रगुप्त मौर्य को सैंड्रोकोट्स कहा जाता है। दोस्तों ग्रीक रोमन साहित्य में चंद्रगुप्त मौर्य को सैंड्रोकोट्स कहा गया है। इसका उल्लेख सर्वप्रथम किसने किया था? डी आर भंडारकर ने, या अलेक्जेंडर कनिंघम ने, या आर पी चंद ने, या विलियम जोन्स ने? तो दोस्तों राइट आंसर क्या होगा? डी ऑप्शन हो जाएगा, विलियम जोन्स ने किया था, ठीक है। और ये इन्होंने ही बताया था। और दोस्तों इसके अलावा इन्हें एक और नाम से कहा गया है एंड्रोकोटस, है ना, एंड्रोकोटस भी इन्हें कहा गया है। प्यारे मित्रों ध्यान रखना, अच्छा सा क्वेश्चन है ये भी। अगला क्वेश्चन आता है नंबर तैंतीस, किस राज्य के राजाओं ने सीरिया के साथ राजनीतिक संबंध बनाए? जल्दी उत्तर दीजिएगा। Super fast with advanced, with advanced देखा क्या? नहीं सर, तो फिर, फिर जो एडवांस पे ध्यान दिया करो, कहीं नहीं देखा तो फिर दोनों चीज़ें हो रही है आपके लिए। किस राज्य के राजाओं ने सीरिया के साथ राजनीतिक संबंध बनाए? मौर्य, गुप्त, पल्लव या चोल? तो दोस्तों आप सब जानते हैं सीरिया के साथ जो राजनीतिक संबंध बनाए वो बनाए थे मौर्यों ने। दोस्तों किसने बनाए थे? मौर्यों ने बनाए थे। और बिंबिसार ने, आपको याद हो तो वहाँ से आ, कुछ अंजीर है, कुछ मदीना वगैरह है, हाँ ठीक है, मादक, सॉरी मादक वगैरह है, वहाँ से तत्व ऐसे कुछ मंगवाए थे बिंबिसार ने दोस्तों मंगवाए थे, ठीक है, और इनके लिए भेजे भी गए थे और राजदूत वगैरह मंगवाए थे, ठीक है। तो ध्यान रखना सीरिया का उस समय राजा था एंटियोकोस, एंटियोकस, ठीक है, एंटियोकस प्रथम जो है उससे राजनीतिक संबंध बनाए थे। और एक उस राज्य का एक राजदूत था जिसका नाम था डाइमोकस, ठीक है, आ, वो राजदूत था, उसी के आवागमन में ये हुआ था। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कुषाणों ने किसके सिक्के चलवाए थे? कुषाण जो थे दोस्तों, जैसे कि कनिष्क राजा था, कुषाण था, तो किसके सिक्के चलवाए थे इन्होंने? सोने के, चांदी के, तांबे के, उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर सभी का हो जाएगा उपरोक्त सभी। और कुषाणों को तुषारी भी कहते हैं दोस्तों, कुषाणों को तुषारी भी कहा जाता है इतिहास में। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, किस राज्य के राजा ने, दोस्तों देखिएगा कितना आसान सा क्वेश्चन है, किस राज्य के राजा ने देवपुत्र उपाधि को अपनाया था? देवपुत्र उपाधि को अपनाया था किस राज्य के राजा ने? तो इतना आसान क्वेश्चन पूछा जा रहा है दोस्तों, राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजा उन्हें देवपुत्र की बात करें तो दोस्तों कुषाण हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है, कुषाण हो जाएगा राइट आंसर। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। और वैसे दोस्तों आपको याद हो तो इसमें ऑप्शन नहीं है, अशोक ने भी अपने आप की मतलब कि उपाधि धारण की थी ये, लेकिन दोस्तों इसमें कोई ऑप्शन ही नहीं है, तो अपना सही उत्तर ए ऑप्शन ही होगा, कुषाण हो जाएगा, ठीक है। महासंघिक निकाय कहाँ विकसित हुआ दोस्तों ये बता दीजिएगा, राइट आंसर क्या होगा? महासंघिक निकाय जो है ना ये कहाँ विकसित होता है? वैशाली में, वज्जी में, पाटलिपुत्र में या फिर राजगृह में? दोस्तों राजगृह में आपको याद हो तो क्या होता है, राजगृह की बात करें, चलिए अपन बात कर लेते हैं यहाँ पे पहले तो महासंघिक निकाय कहाँ विकसित होता है? तो दोस्तों वैशाली में होता है। कहाँ पे होता है? वैशाली में। ए ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। और बौद्ध संगीति भी दोस्तों यहीं पर हुई थी। दूसरी कौन सी दूसरी बौद्ध संगीति यहीं पर होती है, ठीक है, ध्यान रखना। और बाकी जो है अपन आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो है आपकी स्क्रीन पे है, बौद्ध धर्म के महायान पंथ का विकास किसके काल में हुआ था? बौद्ध धर्म के महायान पंथ का विकास जो है ना किसके काल में हुआ था? अशोक, कालाशोक, कनिष्क या अजात शत्रु। बौद्ध धर्म के महायान पंथ का विकास जो है ना प्यारे मित्रों वो किसके काल में हुआ था? तो कनिष्क हो जाएगा या फिर कालाशोक हो जाएगा, कौन सा होगा? बोले सर कनिष्क ही होगा। कनिष्क की दोस्तों ये चतुर्थ संगीति हुई थी दोस्तों, चतुर्थ इसके समय में चतुर्थ संगीति हुई थी। इसमें एक महायान बना था और एक हीनयान बना था, दोनों जो है ना संप्रदाय इसी में बने थे प्यारे मित्रों, ध्यान रखना, ठीक है। और इसकी जो है ना महायान की शुरुआत की बात करें तो असंग ने इसकी शुरुआत की थी। किसने? असंग ने। तो ध्यान रखना सी ऑप्शन सभी का सही उत्तर हो जाएगा। प्रथम बौद्ध संगीति के अध्यक्ष जो थे प्यारे मित्रों वो कौन थे ये बता दीजिएगा, जल्दी बताना। माँ कश्यप थे, वसुमित्र थे, मोगलीपुत्र तिस्स थे या फिर अश्वघोष थे। अभी अभी बात कर ली मैंने कि भैया चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में जो है, ईसा पूर्व में जो है क्या होता है, ये प्रथम बौद्ध संगीति होती है प्यारे मित्रों। और इसके जो रहते हैं ना माँ कश्यप जो है संगीति के अध्यक्ष रहते हैं, अजात शत्रु के समय होती है दोस्तों। अब आप कहेंगे सर जो है कि कौन सी संगीति थी, तो ये तो पहले ही थी, बस यही कहना था ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, निर्भर पत्नी और बच्चों को बेसहारा छोड़ भिक्षु बनने के लिए सजा किसने निर्धारित की थी अपने आप के लिए? तो प्यारे मित्रों राइट आंसर बताना है, जल्दी बताइएगा। आज दोस्तों जितनी सुपर फास्ट की विद एडवांस्ड आई थिंक दोस्तों आपके लिए बेहतर है, है ना। और जो भी भाई बहन लास्ट तक बने रहे उनका दिल से धन्यवाद, दिल से आभार कि आपने एडवांस्ड भी पढ़ा, सुपर फास्ट भी पढ़ा और ध्यान से भी पढ़ा। निर्भर पत्नी और बच्चों को बेसहारा छोड़ भिक्षु बनने के लिए सज़ा किसने निर्धारित की थी? तो राइट आंसर चाणक्य हो ही जाएगा, सी ऑप्शन को लॉक करेंगे दोस्तों, ठीक है। और चाणक्य जो थे वो मौर्य, मौर्य सम्राट जो था कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य। तो उनका वो क्या था? आचार्य थे दोस्तों, कुलगुरु थे वे। इनको चाणक्य को विष्णुगुप्त भी कहा जाता है दोस्तों, विष्णुगुप्त भी कहा जाता है, इनको कौटिल्य भी कहा जाता है प्यारे मित्रों। इन्होंने क्या लिखा था पता है आपको? इन्होंने लिखा था अर्थशास्त्र। बोले सर किससे संबंधित थी? ये राजनीति से संबंधित थी वहाँ के, ठीक है, मगध के। तो दोस्तों ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। बाकी जो है आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, इसका आंसर आपको बाहर के कमेंट सेक्शन में देना है। तेईसवें जैन तीर्थकर किस जगह से संबंधित है? वैसे दोस्तों, वैसे आप सभी जानते हैं कि बाईसवें कौन थे? अरिष्ट नेमी थे दोस्तों, अरिष्ट नेमी। हमें यहाँ पर पता होना चाहिए कि भाई तेईसवें थे कौन, मैं आपको बता देता हूँ, पार्श्वनाथ थे दोस्तों तेईसवें। अब आप बता दीजिएगा सही उत्तर। और चौबीसवें कौन थे? महावीर भगवान स्वामी या फिर महावीर स्वामी मान लीजिए, ठीक है। तो राइट आंसर इनमें से कौन सा हो जाएगा प्यारे मित्रों, इसका आंसर आपको बाहर आके कमेंट सेक्शन में देना है। मैं वेट करूंगा और जितना कुछ ज़्यादा भी जिनको भी पता है, नॉलेज है, वो ज़्यादा से ज़्यादा लिखें। और प्यारे मित्रों आज की क्लास कैसी लगी? सुपर फास्ट की थी सब, है ना, बिना सांस रोके। जी बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। अगर पहली बार हो RAJASTHAN CLASSES पर तो भैया सब्सक्राइब करना तो भूलेगा मत, ये आपकी सबसे <laughs> बड़ी भूल होगी। और बाकी जो है शेयर वगैरह करते हो तो ठीक है, और नहीं करते हो तो भाई मैं तो कर ही रहा हूँ, मेरा तो काम है शेयर करना और क्लास देना, है ना। और मुझे ऐसा लग रहा है कहीं ना कहीं इतनी ज़्यादा शेयरिंग नहीं होती। अगर शेयरिंग होती ना प्यारे मित्रों, मुझे बता ही देता कि आज आ, ये क्लास जो है बहुत शेयरिंग हुई है, बता देता है हमें पूरा का पूरा मैटर। लेकिन शेयरिंग, चलिए खैर कोई बात नहीं, है ना। जो करते हैं उनका दिल से धन्यवाद है, दिल, दिल से सैल्यूट है आपको, अपना बेशकीमती समय प्रोवाइड कर रहे हैं हमें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। जय हिंद, वंदे मातरम।